नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं प्रार्थना हो स्वीकार, आपके साथ मैं हूं रेखा कड़ाकोटी। राधा के बिना कृष्ण का नाम अधूरा है। श्री कृष्ण की प्रिय राधा रानी का जन्मोत्सव Radha Ashtami माना जाता है कि भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि यानी कि Radha Ashtami का पर्व, जिसका व्रत किए बिना ऐसा माना जाता है कि जन्माष्टमी की पूजा का पूरा फल नहीं मिल पाता। तो आज हम आपको Radha Ashtami की महिमा बताने जा रहे हैं और कैसे करनी है आपको राधा जी की पूजा, जानिए।
जहां कृष्ण वहां राधा, राधा बिना श्याम है आधा। ये दो शब्द नहीं बल्कि एक नाम ही है जो एक दूसरे के लिए ही बने हैं। राधा वो नाम जिसमें कृष्ण समाये हुए हैं। योगेश्वर कृष्ण की प्रेरणा और आराध्य शक्ति है राधा, जिसमें भक्ति का संपूर्ण योग समाहित है, जिसके बिना कृष्ण की कल्पना अधूरी है, जिनसे कृष्ण होते हैं पूर्ण। श्री कृष्ण और राधा अपने अटूट निस्वार्थ प्रेम के कारण ही सच्चे प्रेम के प्रतीक माने गए हैं।
जो राधा कृष्ण का जो प्रेम है, अगर आप तंत्र शास्त्र में देखो तो स्पष्ट लिखा है, जब भगवान शंकर और मां पार्वती के मन में विपरीत विपरीत रति की इच्छा हुई तो भगवान कृष्ण जो थे, भगवान जो शंकर थे वो राधा बन गए और मां पार्वती मां काली वो कृष्ण बन गई। इसलिए आप देखें, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, ओम क्लीं कालिके नमः, इनका मंत्र बीज मंत्र एक ही है। और भगवान शंकर जो हैं वो राधा के रूप में आए और रास रचाया उन्होंने। वो एक विशेष उल्लास को, विशेष को देने वाली है। ये इसका विशेष महत्व है Radha Ashtami का।
कहते हैं राधा धरती पर कृष्ण की इच्छा से ही आई। कहते हैं जन्म के ग्यारह महीनों तक राधा ने अपनी आंखें नहीं खोली थी। कुछ दिन बाद वो बरसाने चली गई, जहां पर आज भी राधा रानी का महल मौजूद है। राधा जी वृंदावन की अधीश्वरी हैं।
वृंदावन से तैंतालीस किलोमीटर दूर बरसाना के ब्रह्माचल पर्वत पर राधारानी लाडली सरकार स्वरूप में विराजती हैं। राधारानी का ये दरबार श्री जी दरबार के नाम से भी प्रसिद्ध है। श्री यानी लक्ष्मी कहते हैं कि इस दरबार में राधारानी प्रेम के अखंड आशीर्वाद के साथ धन और ऐश्वर्य का भी वरदान देती हैं। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को बरसाने में राधा जी का जन्म हुआ था। इस दिन को Radha Ashtami के नाम से मनाया जाता है। राधा जी का जन्म कृष्ण के साथ सृष्टि में प्रेम भाव मजबूत करने के लिए हुआ था। कुछ लोग मानते हैं कि राधा एक भाव है जो कृष्ण के मार्ग पर चलने से प्राप्त होता है। हर वो व्यक्ति जो कृष्ण के प्रेम में लीन होता है राधा कहलाता है। अष्टमी तिथि तीन सितंबर को दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट पर आरंभ होगी। इस तिथि का समापन चार सितंबर रविवार सुबह दस चालीस पर होगा। उदया तिथि के अनुसार Radha Ashtami का पर्व चार सितंबर को मनाया जाएगा। जब Radha Ashtami का त्योहार करीब आता है तो राधे के भक्त राधे की धुन में सराबोर हो जाते हैं। Radha Ashtami ही वो दिन होता है जब भक्त राधा रानी के चरणों के शुभ दर्शन प्राप्त करते हैं, क्योंकि दूसरे दिनों में राधा के पैर ढके होते हैं। लाडली के जन्मोत्सव को धूमधाम से मनाने की तैयारी यहाँ पहले से ही शुरू हो जाती है।
किशोरी जी आने वाली हैं तो घर को खूब अच्छे ढंग से सजाएं, खूब मंगल कलश अपने घर की देहरी पर रखें, देहरी माणे, बंधन बार लगावें और हम अपने घर के सभी सदस्य मिलजुल करके खूब बढ़िया वस्त्र पहन करके तैयार हों और तैयार होकर के श्री किशोरी जी के बारह बजे मध्याह्न में जन्म के समय पंचामृत आदि अभिषेक करने के बाद में बधाई गायन करें। किशोरी जी के प्राकट्य की बधाइयों का गान करके सभी घर के परिवारी सदस्य मिलकर के नृत्य करें, आनंदोत्सव मनावें, अपने सभी प्रेमी जनों को बुला करके आनंद उत्सव मना करके यह उत्सव मनाना चाहिए।
Radha Ashtami भगवान और मनुष्य के बीच एक अद्वितीय संबंध का प्रतीक है, जो श्री कृष्ण और राधा रानी के निस्वार्थ दैवीय प्रेम बंधन को दर्शाता है। मान्यता है कि Radha Ashtami का व्रत और पूजन करने से घर में सुख समृद्धि, शांति और खुशहाली आती है।
तो कैसे करनी है आपको Radha Ashtami पर श्री राधा की पूजा, आइए समझिए। राधा जी की धातु या पाषाण की प्रतिमा ले आएं। पंचामृत से स्नान कराकर उन्हें नवीन वस्त्र धारण कराएं। मध्याह्न में मंडप के भीतर तांबे या मिट्टी के बर्तन पर दो वस्त्रों में राधा जी की मूर्ति स्थापित करें। भोग लगाकर धूप दीप पुष्प अर्पित करें। राधा जी की आरती करें। संभव हो तो उपवास करें। दूसरे दिन सौभाग्यवती स्त्री को श्रृंगार की सामग्री और मूर्ति का दान करें। तब जाकर संपूर्ण भोजन ग्रहण करके व्रत का पारायण करें।
Radha Ashtami को भगवान की आह्लादनी शक्ति श्री किशोरी जी की पूजा के लिए मध्याह्न में बारह बजे किशोरी जी का प्राकट्य हुआ। उस समय जिनके घर में श्री किशोरी जी का विग्रह हो, उनका दोनों का ही युगल का पंचामृत अभिषेक करें। उस पंचामृत अभिषेक में दूध, दही, घी, शहद और शर्करा, इन पांचों का मिश्रण करके दोनों युगल स्वरूप को पंचामृत अभिषेक से स्नान करावें और पंजीरी का भोग लगावें। बढ़िया सुंदर वस्त्र आदि धरा करके पांच प्रकार के फल, पांच प्रकार की मिठाई, पांच प्रकार की मेवा आदि सभी किशोरी जी को भोग लगावें। और हम चाहते हैं कि जिनका हम प्राकट्य उत्सव मना रहे हैं उनकी कृपा हमको प्राप्त हो, इसीलिए जन्माष्टमी की भांति ही श्री Radha Ashtami का व्रत भी करना चाहिए।
जैसे जन्माष्टमी कृष्ण भक्तों के लिए कृष्ण की भक्ति में डूब जाने का महापर्व है, उतना ही महत्वपूर्ण है वृषभान की दुलारी राधा रानी का जन्मोत्सव भी। Radha Ashtami पर जो भी सच्चे मन और श्रद्धा से राधा जी की आराधना करता है, उसे जीवन में सभी प्रकार के सुख साधनों की प्राप्ति होती है।
महिमा श्री कृष्ण जन्माष्टमी की है, बिल्कुल वैसी की वैसी श्री Radha Ashtami की है। हमारे समस्त ब्रजवासी जन भगवान की आह्लादनी शक्ति के आगमन को, प्राकट्य को उसी प्रकार मना करके आनंदित और आह्लादित होते हैं जैसे श्री कृष्ण का प्राकट्य हुआ है।
ब्रज की गलियों के कण कण में बसी हैं राधा और कृष्ण की प्रेम कहानियां। Radha Ashtami के महापर्व पर प्रेम में सफलता के लिए भी आप कर सकते हैं विशेष उपाय, हम आपको आगे बताने जा रहे हैं।
राधा जी का जन्म कृष्ण के साथ सृष्टि में प्रेम भाव मजबूत करने के लिए हुआ। कुछ लोग मानते हैं कि राधा एक भाव है जो कि कृष्ण के मार्ग पर चलने से मिलता है। माना जाता है कि अगर श्री कृष्ण की कृपा चाहिए तो पहले राधा जी को मनाना होगा। Radha Ashtami पर आप प्रेम में सफलता पाने का उपाय भी कर सकते हैं।
राधा और कृष्ण की प्रेम कहानी एक ऐसी प्रेम कहानी जिसका प्रेम जितना चंचल और निर्मल रहा, उतना ही जटिल और निर्मम भी। सदियों से भले ही कृष्ण के साथ राधा का नाम लिया जाता रहा हो, लेकिन ये प्रेम कहानी अधूरी ही रही। इस अधूरी कहानी में फिर भी एक संपूर्णता है। शास्त्रों में श्री राधा कृष्ण की शाश्वत शक्ति स्वरूपा और प्राणों की अधिशास्त्री देवी के रूप में वर्णित है। यानी राधा की पूजा के बिना श्री कृष्ण की पूजा अधूरी मानी गई है।
चौबीस अवतार में परिपूर्णतम अवतार श्री कृष्ण का है। भगवान श्री कृष्ण आए हैं तो वो अकेले नहीं आए, उनके साथ में उनकी जो आह्लादनी शक्ति है, जिस शक्ति के माध्यम से भगवान सृष्टि का संचालन करते हैं, उस सृष्टि के साथ अवतरित हुए हैं। इसीलिए Radha Ashtami के दिन श्री कृष्ण जन्माष्टमी से भी बड़ा उत्सव करना चाहिए, क्योंकि वह शक्ति का प्रादुर्भाव है।
आप जो है राधा की पूजा करते हैं तो पीले रंग की जो है उनको रंग काफी पसंद है। पीले रंग की चुनरी, पीले रंग की डोरी, पीले रंग के जो है चावल, पीले रंग के जो है वो सामान उनके उनको अर्पित करें तो माता बड़ी प्रसन्न होती है। राधा कृष्ण की पूजा, दोनों की पूजा इकट्ठी होती है, अकेले पूजा नहीं होती। दोनों की पूजा के लिए जो वही है कि आप जो है उनको पंचामृत से स्नान कराएं, माता राधा को, उनकी मूर्ति को आप जो है पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत से स्नान कराने के बाद में आप उनको केवड़ा, केसर इत्यादि जो है उनको ऊपर अर्पण करें, उनकी मूर्ति को लगाएं। उसके बाद आप उसको पुष्प से, पीले रंग के पुष्प से उनको माला अर्पण करें, वस्त्र पहनाएं, साथ में जो है पीले रंग का चंदन उनको लगाएं, साथ में जो है छत्तीस प्रकार के भोजन का उनको जो है भोग लगाएं। छत्तीस प्रकार के नहीं लगा सकते आप जो है तो फल हुए और पुष्प हुए, उसके साथ में जो है अपना कोई मिठाई हुई, जो अन्न की मिठाई हुई हो वो उसका भोग हुआ, वो आप उनको लगाएं, वो अच्छा होता है।
श्रीमद् देवी भागवत में वर्णित है कि श्री राधा की पूजा ना की जाए तो मनुष्य श्री कृष्ण की पूजा का अधिकारी नहीं हो सकता। तो इस बार Radha Ashtami पर ज्योतिष के विशेषज्ञों के बताए आप भी कर सकते हैं ऐसे अचूक प्रयोग, जिनसे अगर आपके जीवन में प्रेम संबंधी बाधाएं हैं तो वो दूर हो सकती हैं।
राधा कृष्ण की संयुक्त पूजा करें। कृष्ण जी को पीला और राधा जी को गुलाबी वस्त्र अर्पित करें। राधा वल्लभाय नमः का जाप करें। भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी का अलौकिक प्रेम जग जाहिर है। आज भी लोग उनके पवित्र प्रेम की मिसाल देते हैं। शायद इसी कारण ये संयोग बना कि भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाती है। वहीं ठीक पंद्रह दिन बाद इसी माह में शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि पर Radha Ashtami. Radha Ashtami के दिन व्रत रखने और राधा रानी के साथ श्री कृष्ण की पूजा करने से जीवन में खुशियां आती हैं। तो अब जानिए वो महा उपाय जिससे आपको मिल सकता है अखंड भक्ति का महावरदान।
जब राधा की पूजा होती है तो वहां प्रेम से ही पूजा होती है। वहां पे कोई भी जो है आप आडंबर करेंगे वो नहीं चल पाएगा। इसलिए जितने भी तांत्रिक होते हैं वो कोई भी जो है उनका तंत्र वो राधा के तंत्र के आगे फेल हो जाता है। वो जो पूजा पाठ भी करते हैं सिर्फ नाम राम जप के द्वारा, ओम राधे राधे राधे, इसी जप के द्वारा जो है वो हर प्रकार के जो है वो जीवन से मुक्त हो जाते हैं और हर प्रकार की मनोकामना की प्राप्त करते हैं।
जिस शक्ति के ही माध्यम से जितनी भी हम देवियों का दर्शन करते हैं, वह देवियों का भी प्राकट्य शास्त्र के अनुसार श्री किशोरी जी के ही अंग से माना गया है। इसीलिए सर्वशक्तिमान का ही प्राकट्य हो रहा है। तो Radha Ashtami का जो दिन है वह बहुत, बहुत मंगलमय दिवस है।
राधा और कृष्ण की मध्यान्ह में संयुक्त पूजा करें। उनके समक्ष घी का एक दीपक जलाएं। तुलसी दल और मिश्री अर्पित करें। मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई, जा तन की झाई परे श्याम हरित दूती होई। इस दोहे का एक सौ आठ बार जप करें। Radha Ashtami पर ये विशेष प्रयोग अगर आप करेंगे तो पाएंगे राधा रानी की असीम कृपा। लेकिन श्री राधा जी की ऐसी स्तुति भी है जो शिवजी ने राधा को प्रसन्न करने के लिए मां पार्वती को सुनाई थी। ब्रज के भक्तों में इस स्तुति को बहुत सम्मान का स्थान प्राप्त है। राधा जी की इसी स्तुति की महिमा हम आपको आगे बताने जा रहे हैं।
अब आपको स्रोत के बारे में बताते हैं जिससे की जाती है राधा जी की आराधना। श्री राधा जी की स्तुतियों में उसका स्थान सर्वोपरि है। कौन सा है वो स्तोत्र और क्या है उस स्तोत्र की महिमा, आइए जानते हैं।
श्री राधा जी की स्तुति श्री राधा कृपा कटाक्ष से की जाती है। इसे भगवान शिव ने राधा जी को प्रसन्न करने के लिए पार्वती जी को सुनाया था। राधा जी की स्तुति में उनके श्रृंगार, रूप और करुणा का वर्णन है। इसमें उनसे प्रश्नकर्ता बार बार पूछता है कि राधा रानी जी अपने भक्त पर कब कृपा करेंगी। वृंदावन और ब्रज के सभी मंदिरों में इसी स्तोत्र से राधा कृष्ण की आराधना की जाती है। उरु नाभि ये कंठ तक राधा कुंड मंझार, अंग डुबाए सलील में पड़ता जो सौ बार। हूँ सब इच्छा पूर्ण हो वचन सिद्धि तत्काल, विभव मिले दे राधिका दर्शन करे निहाल। रीझ तुरत देती अतुल वर राधिका कृपाल, हो जाते सम्मुख प्रकट प्रिय उनके नंदलाल। श्री राधा जी की स्तुतियों में श्री राधा कृपा कटाक्ष स्तोत्र का स्थान सर्वोपरि है, इसीलिए इसे श्री राधा कृपा कटाक्ष स्वराज नाम दिया गया है, यानी स्तोत्रों का राजा।
राधा कृपा कटाक्ष मतलब श्री किशोरी जी के कृपा कटाक्ष, मतलब कटाक्ष कहते हैं नेत्रों को, नेत्रों की कृपा हमारे ऊपर हो जाए। नेत्रों की कृपा से मतलब कि एक बार उनकी दृष्टि जिसके ऊपर पड़ जाती है उसके कल्याण में संशय नहीं है और उसके श्री श्याम के मिलने में संशय नहीं है। जो जीव, जो भी भक्त श्री राधा कृपा कटाक्ष का नित्य प्रति प्रेम से, श्रद्धा से, भाव से भर करके पाठ करते हैं, तो ऐसा हमने संतों से सुना है, ब्रज भक्तों से सुना है कि जिन भक्तों ने राधा कृपा कटाक्ष का पाठ, स्तोत्र का पाठ किया है, उनको श्री किशोरी जी के साथ हमारे बिहारी जी की भी कृपा प्राप्त होती है।
ब्रज भक्तों में इस स्तुति को बहुत सम्मान का स्थान प्राप्त है। अगर आप इसका पाठ रोजाना नहीं कर सकते तो विशेष तिथियों जैसे अष्टमी, दशमी, एकादशी, त्रयोदशी और पूर्णिमा तिथि पर इसका पाठ जरूर करें।
प्रार्थना और स्वीकार में आज का हमारा सफर यहीं पर समाप्त होता है। फिर होगी आपसे मुलाकात। अच्छी खबरों के लिए आप देखते रहिए जीएनटी यानी कि गुड न्यूज़ टुडे।